कैसे आप सभी? एक और नए वीडियो के साथ आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है। आज के इस वीडियो में एनबीसीसी के अंतर्गत रिक्रूटमेंट आया है। ये पूरा रिक्रूटमेंट हम आपको बताने वाले हैं। तो ऐसे कैंडिडेट जिनके पास सिविल या फिर इलेक्ट्रिकल में डिग्री है बीई यानी कि इंजीनियरिंग की डिग्री जिनके पास है, वो इसका ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। एनबीसीसी ये जो है वो पीएसयू है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नवरत्न पीएसयू है, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर। इसके अंतर्गत जो है इंजीनियर्स की रिक्रूटमेंट आई हुई है। पहली पोस्ट जो है इंजीनियर सिविल की, जिसके लिए टोटल 80 सीट्स पर ये वैकेंसी आई है। तो ऐसे कैंडिडेट जिसके पास सिविल इंजीनियरिंग में डिग्री है वो इसका जो है ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अगली पोस्ट जो है जिसके लिए इंजीनियर इलेक्ट्रिकल डिग्री मांगी गई है, तो अगर आपके पास इलेक्ट्रिकल में या फिर इसकी इक्विवेलेंट डिग्री अगर आपके पास है तो इसका फॉर्म भर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स की टोटल 20 सीट्स है। इसके अलावा जो है सिविल इंजीनियर की टोटल 80 सीट है। तो इस तरह से टोटल 100 जो है इंजीनियर्स की रिक्रूटमेंट आई हुई है। 35 इयर्स यहाँ पर एज लिमिट है। ये जो Job रहेगी आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर रहेगी फॉर टू इयर्स। जैसा आप सबको पता होगा कि मोदी गवर्नमेंट के आने के बाद से ही जितने पी एस यूज़ हैं मोस्टली सब में जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस Job ही निकल रही है। परमानेंट Job एक तरह से बंद कर दिया। बहुत रेयर है जो परमानेंट रिक्रूटमेंट अब कोई भी पी एस यू ले रहा है। सब में दो साल, तीन साल, पाँच साल का जो है आपको कॉन्ट्रैक्ट पे ही काम करना पड़ेगा। यहाँ पर इस समय ये सिचुएशन इस तरह की है। तो अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। करियर की स्टार्टिंग के लिए अच्छी जो है पोस्ट रहेगी। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और अगर आपको कुछ पूछना रहता है तो कमेंट पे जाकर के आप जो है वो पूछ सकते हैं। अब बात करते हैं इसमें सैलरी कितनी मिलेगी। तो जो इंजीनियर सिविल की पोस्ट है उसके लिए forty two thousand five hundred जो है पर ईयर, सॉरी पर मंथ आपकी सैलरी मिलेगी। साथ ही साथ पर ईयर जो है सिक्सटी सिक्स थाउजेंड का जो है आपको यहाँ पर मेडिकल बेनिफिट दिया जाएगा। मतलब छः हज़ार रुपये का आप जो है मेडिकल बेनिफिट्स ले सकते हैं। इसी तरह से जो इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की पोस्ट है उसके लिए भी forty two thousand five hundred per month आपकी सैलरी यहाँ पर दी जाएगी। तो सैलरी ठीक है, बढ़िया सैलरी है। तो अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस तरह से आप जो है एनबीसीसी से जो है स्टार्ट कर सकते हैं। इस पर जो पे स्केल दिया गया है six point four lakhs per annum का यहाँ पर आपको जो है वो पे स्केल दिया गया है। और यहाँ पर आठ जो है सी एल यानी कि कैजुअल लीव मिलेगी और ई एल आपकी यहाँ पर ट्वेंटी मिलेगी। और अप्लाई करने के लिए आपको करना क्या है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये पूरा नोटिफिकेशन मिल जाएगा। नोटिफिकेशन को आप अच्छे से पढ़ लीजिए, ऑनलाइन आवेदन कर दीजिए। कुछ पूछना हो तो कमेंट पे जा करके पूछ सकते हैं आपको। इसके बाद अप्लाई करने के बाद यहाँ पर आपको फ़ीस पे करना पड़ेगा पाँच सौ रुपये का। तो जो एस सी एस टी और विकलांग कैंडिडेट है उनके लिए एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो फ्री रहेगा। बाकी सभी कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे देना पड़ेगा। फॉर्म आप जब ऑनलाइन भरेंगे उसके बाद उस ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का आपको प्रिंट आउट निकालना है। आपकी जो फ़ीस रिसिप्ट आप जो पे करेंगे उसकी जो है प्रिंट आउट आपको निकालना है। उसके बाद ये जो एड्रेस दिख रहा है To the general manager NBC limited, NBCC Bhavan, second floor, corporate office near Lodhi hotel, Lodhi road, New Delhi. यहाँ पर जो है आपको अपने सभी डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी को अटैच करके, सेल्फ अटैच करके आपको जो है वो सेंड कर देना है। सिलेक्शन इन्होंने कहा है कि आपका सिलेक्शन जो है डायरेक्ट इंटरव्यू के माध्यम से भी कर सकते हैं, डायरेक्ट ग्रुप डिस्कशन से भी कर सकते हैं, रिटन एग्जाम भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर सब तरह की पॉसिबिलिटी इन्होंने दे रखी है। अब ये एप्लीकेशन कितने नंबर ऑफ एप्लीकेशन NBCC के पास इस रिक्रूटमेंट से पहुँचते हैं उस बेसिस पर ये डिसाइड करेंगे कि ये रिटन एग्ज़ाम लेंगे या फिर पर्सनल इंटरव्यू लेंगे या फिर कोई ग्रुप डिस्कशन रखेंगे। तो अप्लाई कर दीजिए, कुछ पूछना हो तो कमेंट पे जा कर के पूछ सकते हैं। वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much.